हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल पहला क्राप्ट मैं इस वेस्ट थर्मकॉल से बनाऊंगी ये थर्मकॉल सिलिंग फेन के बॉक्स में होते हैं थर्मकॉल की भीतर साइट में ये राउंड कार्डबोर लगाऊंगी थर्मकॉल की उपर ग्लू लगाकर इसके उपर दूसरा थर्मकॉल चिपकाऊंगी थर्मकॉल को और स्ट्रंग बनाने के लिए मैं इसके बेक साइट में भी कार्डबोर लगाऊंगी थर्मकॉल के उपर में जूट रप लगाऊंगी आप इसके उपर कलर भी कर सकते हैं फेबरिक भी लगा सकते हैं इसके बॉर्डर में लेस लगा लूँगी प्लीज फ्रेंड्स वीडियो को फूल वाच करें वीडियो तस्रीफ चार पाच मिन की होती है उसके पीछे कितनी मेहनत होती है आप सबको भी पता होगा बीच बीच में मिरर लगाऊंगी और मिरर के उपर ग्रीन और रेट कलर का ओन लगाऊंगी उपर के साइड भी में मिरर लगाऊंगी और यहां में यलो कर रून लगाऊंगी देखिए फ्रेंड्स वेस्ट थर्मकल से कितना सुन्दर प्लैंटर बन गया और यह बहुत स्ट्रॉंग भी है सेकेंड डियावयाय में ओल्ड सिड्डी से बनाऊंगी सीड्डी के होल में थीक पेपर चिपका दूंगी सीड्डी के उपर नीचे दो हल बना देंगे सीड्डी के उपर जेस्ट लगाऊंगी और सुखने के लिए छोड़ जूंगी लैट स्काय कलर से में सीड्डी को कलर करूंगी सीड्डी के उपर में क्यूट सा बार्ड बनाऊंगी आप इसमें कुछ भी बना चकते हैं प्रेंड्स मेरी ड्रोइंग उतनी अच्छी नहीं है गल्ती पे ध्यान मत देना बट को में यलो और रेट कलर करूंगी प्रेंड्स में प्रेंड्स प्रेंड्स सेकेंड बट को भी मैं सिंपल बनाई हूं इस सीड़्ी पे मैंने लाइट ग्रीन और वाइट कलर मिक्स करके लगाई हूं आप बट को जो कलर चाहें कर सकते हैं इसरे सीड़्ी पे मैंने ब्राण और हॉइट कलर मिक्स करके लगाई हूं तीनो सीड़्ी पे में कोईर्स लिखूंगी तीनो सीड़्ी को पतले तार से आपस में बांध लूँगी इस पूल को मैं कार्डबोर से बनाई हूं इसे भी सीड़्ी के नीचे लगा दूँगी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छे लगी हो तो लाइक को मेंने शेयर जरू करना थैंक्यू फ्रेंट्स प्रेंट्स